नमस्कार दोस्तों, anoop study zone में आपका स्वागत है। आज हम लोग करेंगे जीएस का प्रैक्टिस। इसमें लगभग चालीस क्वेश्चन हैं, इसका हम लोग व्याख्यात्मक हल देखेंगे। आप शुरू से लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि क्वेश्चन के साथ साथ इसकी व्याख्या से भी आप लोग को बहुत लाभ होने वाला है और सिर्फ ये यूपी ट्रिपल एस के एग्जाम के लिए नहीं, अन्य एग्जामों में भी आपकी मदद करेगा। चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है, यूनाइटेड प्रोविंस उत्तर प्रदेश कब बना? उन्नीस सौ सैंतीस, उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ बावन। तो इसका आंसर होगा उन्नीस सौ पचास। चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को उत्तर प्रदेश बना, उत्तर प्रदेश का नाम पड़ा है। अगर पूछ ले उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस, स्थापना दिवस कब है? चौबीस जनवरी। इसके पहले इसका नाम क्या था? यूनाइटेड प्रोविंस या संयुक्त प्रांत। संयुक्त प्रांत जो था वो नाम पड़ा था उन्नीस सौ सैंतीस को। उन्नीस सौ सैंतीस से पहले भी इसका नाम, इसके पहले नाम था आगरा एवं अवध का संयुक्त प्रांत, इतना बड़ा। और उन्नीस सौ सैंतीस में इसका नाम यूनाइटेड प्रोविंस हुआ और चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को इसका नाम उत्तर प्रदेश हो गया। नेक्स्ट, जब किसी वस्तु का उत्पादन एक यूनिट द्वारा बढ़ जाता है तो कुल लागत में होने वाला योग क्या कहलाता है? औसत लागत, सीमांत लागत, कुल लागत, निहित लागत। तो इसका आंसर होगा बी, सीमांत लागत। सीमांत लागत मतलब ये थोड़ा सा मान लीजिए क्वेश्चन में थोड़ा सा टफ टाइप लैंग्वेज दे दिया है, बाकी इजी होता है। सीमांत लागत मतलब क्या होता है कि जब अगर कोई उत्पादन है, उत्पादन कर रहा है, उसमें एक अतिरिक्त यूनिट का उत्पादन बढ़ने से जो उसके लागत में वृद्धि होती है। मान लीजिए पहले जो भी उत्पादन कर रहा था वो था उसका सौ रुपये लगता था, अब एक यूनिट उसने बढ़ा दिया उत्पादन, अब उसका जो है लगने लगा पैसा एक सौ पाँच, तो जो पाँच बढ़ा है यही होता है सीमांत लागत। यानी एक अतिरिक्त यूनिट के उत्पादन से लागत में जो वृद्धि हो जाती है वही होता है सीमांत लागत। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा दोनों बहिस्रावी ग्रंथि और अंतःस्रावी ग्रंथि के रूप में व्यवहार नहीं करता है? पीयूष, अग्नाशय, वृषण, अंडाशय। तो इसका आंसर होगा ए। पीयूष ग्रंथि जो है सिर्फ केवल अंतःस्रावी ग्रंथि है, बाकी जो तीनों हैं ये मिश्रित ग्रंथि है, दोनों तरीके से काम करते हैं। पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्लैंड भी बोला जाता है, मास्टर ग्लैंड, मास्टर ग्रंथि। इसकी वजह ये कई जो है हार्मोन्स का स्राव करता है, जैसे सोमैटोट्रोपिन, ऑक्सीटोसिन, पीटोसिन।
सोमेटोट्रोपिन जो होता है उसको वृद्धि हार्मोन भी बोलते हैं। ऑक्सीटोसिन लेबर पेन के लिए आवश्यक होता है। इसके अलावा प्रोलैक्टिन हार्मोन होता है, प्रोलैक्टिन हार्मोन को दुग्ध हार्मोन भी बोलते हैं। क्वेश्चन आता है कि दुग्ध उत्पादन के लिए कौन सा ग्रंथि इस उत्तरदायी है, तो उसका आंसर पीयूष ग्रंथि होगा। बहुत लोग स्तन ग्रंथि मार के चले आते हैं, तो पीयूष ग्रंथि। नेक्स्ट, सबसे बड़ा श्वेत रुधिराणु कौन सा है? लिम्फोसाइट, मोनोसाइट, थ्रोम्बोसाइट, इरिथ्रोसाइट। इसका आंसर होगा बी, मोनोसाइट। सबसे बड़ा जो श्वेत रुधिराणु है मोनोसाइट। श्वेत रुधिराणु यानी W B C, white blood cell, इसको ल्यूकोसाइट भी बोलते हैं। डब्ल्यू बी सी का जो है उत्पादन होता है बोन मैरो के haematopoietic stem cell, haematopoietic stem cell से इसका उत्पादन होता है। और डब्ल्यू बी सी की आयु जो होती है दस से तेरह दिन के आसपास में होती है। तो डब्ल्यू बी सी के ही कई प्रकार हैं, दो टाइप के होते हैं, एक ग्रैनुलर, एक अग्रैनुलर, मानी एक कणिका युक्त होते हैं, कणिका विहीन होता है। तो ग्रैनुलर में इस्नोफिल्स, बैसोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स, ये तीन आते हैं। और ये जो मोनोसाइट और लिम्फोसाइट जो है अग्रैनुलर टाइप के होते हैं। मोनोसाइट का काम क्या होता है, जो शरीर में, शरीर की में जो भ्रमण करते हुए जो हानिकारक जीवाणु हैं, जीवाणुओं से या रोगाणुओं का ये भक्षण करता है, उनको खाता है मोनोसाइट। लिम्फोसाइट का काम है, लिम्फोसाइट जो होता है एंटीबॉडीज बनाता है और एंटीबॉडीज को उनके वृद्धि को उत्तेजित करता है। तो लिम्फोसाइट जो होता है, यही लिम्फोसाइट के ही जो कई T three T four lymphocyte होते हैं। तो जो टी फोर लिम्फोसाइट होता है तो एड्स के जो विषाणु होते हैं यानी एच I we, वो इसी टी फोर लिम्फोसाइट पे आक्रमण करते हैं। जब टी फोर लिम्फोसाइट को वे ख़त्म कर देते हैं तो जो एंटीबॉडीज बन नहीं पाती है, यानी रोगों से लड़ने की क्षमता खत्म हो जाती है, तो कोई छोटा सा भी रोग होता है जैसे जुकाम भी हुआ तो वही खतरनाक हो जाता है। और ल्यूकोसाइट अगर आपके डब्ल्यू बी सी की मात्रा अगर बढ़ने लगे तो उसी को बोलते हैं ल्यूकीमिया, और ल्यूकीमिया ही ब्लड कैंसर होता है। इसके अलावा आपका थ्रोम्बोसाइट, थ्रोम्बोसाइट, थ्रोम्बोसाइट को ही प्लेटलेट, प्लेटलेट्स को ही थ्रोम्बोसाइट बोलते हैं। प्लेटलेट्स जो होता है उसी को थ्रोम्बोसाइट होते हैं। इरिथ्रोसाइट आपका आरबीसी है, आरबीसी को इरिथ्रोसाइट बोलते हैं। और श्वेत रुधिराणु को यानी डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट बोलते हैं। नेक्स्ट, लौह की कमी से कौन सा रोग होता है? पोलियो, रिकेट्स, स्कर्वी, ग्वाइटर। तो इनमें से तो कोई रोग लौह की कमी से नहीं होता है, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि पोलियो जो होता है वो होता है वायरस की वजह से, रिकेट्स होता है विटामिन डी की कमी से, विटामिन डी की कमी से होता है, या कैल्शियम की कमी हो जाए तो उसे होता है रिकेट्स। स्कर्वी होता है विटामिन सी की कमी से, और ग्वाइटर जो होता है वो आयोडीन की कमी से।
इसमें विकल्प ही गलत दिया हुआ है। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश राज्य में निम्न में से किस लोकायुक्त का कार्यकाल सर्वाधिक रहा? न्यायमूर्ति मिर्जा मोहम्मद मुर्तजा हुसैन, कैलाशनाथ गोयल, एन के मेहरोत्रा, संजय मिश्र। तो इसका आंसर होगा सी, एन के मेहरोत्रा। न्यायमूर्ति एन के मेहरोत्रा जो हैं उनका कार्यकाल लोकायुक्त के रूप में सर्वाधिक रहा उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट, लसिका से पचा हुआ, लसिका डैश से पचा हुआ तथा अवशोषित वसा का वहन करती है, यानी लसिका कहाँ से पचे हुए तथा अवशोषित वसा का वहन करती है? फेफड़ा, क्षुद्रांत, अमाशय, वृक्क। तो इसका आंसर होगा बी, क्षुद्रांत, यानी आपका छोटी आंत, छोटी आंत, स्मॉल इंटेस्टाइन यही है क्षुद्रांत, यहीं से जो लसिका होती है छोटी आंत से पचे हुए और अवशोषित वसा का वहन करती है। नेक्स्ट, भारत के संविधान में सम्मिलित समवर्ती सूची किस देश की देन है? सोवियत संघ, ऑस्ट्रेलिया, इटली, कनाडा। तो इसका आंसर होगा बी, ऑस्ट्रेलिया। समवर्ती सूची ली गई है ऑस्ट्रेलिया से। समवर्ती सूची क्या होता है कि ऐसे विषय शामिल होते हैं समवर्ती सूची में जिस पर राज्य और केंद्र दोनों कानून बना सकते हैं, लेकिन जब दोनों, अगर मान लीजिए एक ही विषय पे दोनों कानून बना देते हैं तो केंद्र का मान्य होगा। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया से जो है प्रस्तावना की भाषा ली गई है। केंद्र एवं राज्य के बीच शक्तियों का विभाजन ये भी ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। रूस से आपका लिया गया है सोवियत संघ से मौलिक कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य मूल अधिकार जो लिया गया है यूएसए से लिया गया है। मौलिक कर्तव्य सोवियत संघ से लिया गया है। कनाडा से आपकी संघात्मक विशेषताएं ली गई हैं और अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास होंगी, ये कनाडा से लिया गया है। नेक्स्ट, सोल्डर किन दो धातुओं से बना मिश्र धातु है? जिंक, सीसा, जस्ता और तांबा, टीन और जस्ता, टीन और सीसा। तो इसका आंसर होगा सी, टीन और जस्ता। टीन इसमें जो होता है तैंतीस परसेंट होता है और सीसा आपका होता है लगभग सड़सठ परसेंट, यानी टीन के तैंतीस परसेंट और जस्ता के सड़सठ परसेंट के मिलने से जो बनता है सोल्डर बनता है। सोल्डर को ही टांका बोलते हैं। नेक्स्ट, धातुओं के पृष्ठ पर एक उपयुक्त तरंग दैर्ध्य का प्रकाश पड़ने पर इलेक्ट्रॉनों के उत्क्षेपण की परिघटना को क्या कहते हैं? विद्युत अपघटन, आयनन, प्रकाश वैद्युत प्रभाव में से कोई नहीं। तो इसको बोलते हैं प्रकाश वैद्युत प्रभाव। प्रकाश वैद्युत प्रभाव किसने दिया था? आइंस्टीन ने, आइंस्टीन ने। और प्रकाश वैद्युत प्रभाव के लिए ही नोबेल प्राइज इनको मिला था 1921 में। प्रश्न आया हुआ है कि आइंस्टीन को नोबेल प्राइज उनके किस खोज के लिए, किस सिद्धांत के लिए मिला है? प्रकाश वैद्युत प्रभाव, सापेक्षता का सिद्धांत। तो आंसर आपका प्रकाश वैद्युत प्रभाव होगा।
द्रव्यमान संख्या किसका योग है? केवल प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो द्रव्यमान संख्या जो होता है, जो नाभिक में रहते हैं, जैसे कोई परमाणु है, परमाणु के तीन हैं मूल कण है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो नाभिक में जो रहता है उसी को बोलते हैं द्रव्यमान संख्या। तो नाभिक में रहता कौन कौन है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो आपका आंसर हो जाएगा डी। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? थॉमसन ने। प्रोटॉन की रदरफोर्ड ने और न्यूट्रॉन की चैडविक ने। नेक्स्ट, पानी जो है, पानी बूंदों का तैलीय पृष्ठ पर न चिपकने का कारण क्या है? जो पानी के बूंद होते हैं तैलीय पृष्ठ से क्यों नहीं चिपकते हैं? आसंजक बल का अभाव, पृष्ठ तनाव, आपस में मिल नहीं सकते, तेल की अपेक्षा जल हल्का होता है। तो इसका आंसर होगा ए, आसंजक बल का अभाव। होता क्या है कि कोई जो वस्तु, कोई एक वस्तु दूसरे वस्तु से जो चिपक जाती है, जैसे ग्लास है, ग्लास में पानी अगर रखे हैं और पानी गिरा दे तो थोड़ा सा पानी चिपका रहता है। ये जो होता है आसंजक बल पे ही डिपेंड करता है। दो होते हैं, आसंजक बल और ससंजक बल। तो ससंजक बल जो होता है, जो एक ही जो पदार्थ होते हैं उनका आपस के अणुओं में जो लगता है उसको बोलते हैं ससंजक बल। और जो आसंजक बल होता है एक पदार्थ का और दूसरे पदार्थ के बीच जो लगता है उस, उसको बोलते हैं आसंजक बल। अब मान लीजिए अगर जो आपस में इनके लग रहा है, जो भी बल है, फोर्स लग रहा है आपस के अणुओं में, अब अगर वो इन, इनके बीच जो लगने वाला आसंजक बल है उससे अगर अधिक है तो वस्तु नहीं चिपकेगी। और अगर ये जो आसंजक ससंजक बल है इसका मान इस आसंजक बल से कम हो जाए, यानी आसंजक बल अधिक हो जाए, तो ये वस्तु उस पर चिपक जाएगी। नेक्स्ट, एमआरआई मशीन में निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? ध्वनि तरंग, एक्स विकिरण, पराश्रव्य तरंग, चुंबकीय तरंग। तो इजी क्वेश्चन है डी, चुंबकीय तरंग, क्योंकि एमआरआई का फुल फॉर्म ही होता है magnetic resonance imaging, magnetic resonance imaging, I M A G I N G, imaging. तो मैग्नेटिक है, मैग्नेटिक मतलब चुंबकीय, यानी इसका आंसर होगा चुंबकीय तरंग। नेक्स्ट, कर्क रेखा तथा मकर रेखा के बीच का क्षेत्र क्या है? शीतोष्ण कटिबंध, शीत कटिबंध, उष्ण कटिबंध, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा सी, उष्ण कटिबंध। जैसे एक पृथ्वी है, टेढ़ा हो गया है, तो मान लीजिए ये जीरो डिग्री है, ये साढ़े तेईस डिग्री, ये बयालीस डिग्री लगभग, ये साढ़े छाछठ डिग्री, छाछठ से एक बटा दो। इसी तरह नीचे भी यहाँ पे साढ़े तेईस पे, ये जो साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ है, उत्तर में है, उसको बोलते हैं कर्क रेखा। और जो साढ़े तेईस डिग्री साउथ में होगा एक बटा दो, तो उसको बोलेंगे मकर रेखा। तो जो साढ़े तेईस डिग्री तक होता है वो होता है उष्णकटिबंध। फिर साढ़े तेईस डिग्री से जो बयालीस डिग्री तक होता है वो होता है उपोष्ण। फिर साढ़े बयालीस से जो साढ़े छाछठ बयालीस से लगभग बयालीस, चालीस से बयालीस के आसपास में होता है ये वाला बेल्ट। और इसके बाद जो साढ़े छाछठ डिग्री तक ये बेल्ट होता है उसको बोलते हैं शीतोष्ण। और जो ये ध्रुवों के पास होता है, यहाँ से साढ़े छाछठ से ध्रुवों के पास, इसको बोलते हैं शीत कटिबंध। तो पूछा है साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ, और जैसे ये ऊपर होता है वैसे ही नीचे होता है, तो साढ़े तेईस डिग्री यानी इस वाले बेल्ट और इस वाले बेल्ट दोनों ये सेम है, तो ये हो जाएगा उष्णकटिबंध। तो आंसर होगा सी। नेक्स्ट, मालदीव का गंभीर पर्यावरण निम्नकोटिकरण, पर्यावरण निम्नकोटिकरण मतलब एनवायरमेंट डिग्रेशन, अनिवार्यतः किसके कारण माना जाता है? निरंतर मृदा अपरदन, उच्च जनसंख्या घनत्व, जल और वायु का औद्योगिक प्रदूषण, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा उच्च जनसंख्या घनत्व। वहाँ पे जो है जनसंख्या का जो है डेंसिटी वो बढ़ रहा है, इसी वजह से वहाँ पे पर्यावरण का जो डिग्रेडेशन है वो भी बढ़ रहा है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा मिलान सही नहीं है? राउरकेला स्टील प्लांट उड़ीसा सही है, दुर्गापुर स्टील प्लांट पश्चिम बंगाल ये भी सही है, भिलाई स्टील प्लांट छत्तीसगढ़ ये भी सही है, बोकारो स्टील प्लांट बिहार यही गलत है, डी। ये जो बोकारो स्टील प्लांट है वो है झारखंड में, और इसको पूर्व जो सोवियत संघ था उसकी सहायता से इसका निर्माण किया गया था। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय नदी पश्चिम की ओर बहती है तथा अरब सागर में गिरती है? ऑप्शन नर्मदा, गंगा, महानदी, गोदावरी। तो इसका आंसर होगा ए, गोदावरी, नर्मदा। नर्मदा और जो ताप्ती हैं ये दो नदियां जो है पश्चिम की ओर बहती हैं, और नर्मदा जो है ये भ्रंश घाटी में बहती है, पूछ लेगा भ्रंश घाटी में बहने वाली नदी, तो भ्रंश घाटी में बहती है और ये एस्चुरी बनाती है। इसका जो उद्गम स्थल है नर्मदा का वो अमरकंटक पहाड़ी है, अमरकंटक की पहाड़ियां हैं, वहां से इसका उद्गम होता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित है? समझे सिरा, सिरा, समझे सिराज अफीफ तारीखे फिरोज शाही, जियाउद्दीन बर्नी तारीखे मुहम्मदी, अमीर खुसरो तबकाते नासरी, इब्न बतूता फतवाए जहाददी। तो इसका आंसर होगा ए, समझे शमसे सिराज अफीफ ने तारीखे फिरोज शाही लिखा है। तारीखे फिरोज शाही के लेखक दो लोग हैं, एक अफीफ भी हैं और बर्नी ने भी तारीख फिरोज शाही नाम से एक पुस्तक लिखी हुई है। इसके अलावा फत जियाउद्दीन बर्नी की जो मेन पुस्तक है फतवे जहांदारी, फतवे जहांदारी जो है जियाउद्दीन बर्नी ने लिखी हुई है। अमीर खुसरो ने किरानु सादेन, आसिका, तुगलकनामा अमीर खुसरो की रचना है। इब्न बतूता की जो रचना है वो है रेहला, इब्न बतूता ने रेहला लिखा हुआ है। और तबकाते नासरी, तबकाते नासरी के जो लेखक है वो है मिनहाज, मिनहाज उस सिराज। तबकाते नासरी जो है मिनहाज उस सिराज ने लिखा हुआ है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही मेल नहीं खाता? विक्रमादित्य चैतन्य, हर्षवर्धन वेनसांग, चाणक्य चंद्रगुप्त, अकबर टोडरमल। तो इसका आंसर होगा ए, विक्रमादित्य चैतन्य जो थे वो विक्रमादित्य नहीं बल्कि बंगाल के जो शासक थे हुसैन शाह, हुसैन शाह वहाँ पे थे, उनके समकालीन थे। नेक्स्ट, नए राज्य के गठन की शक्ति किसमें निहित होती है? संसद में, राष्ट्रपति में, मंत्रिपरिषद में, राज्य पुनर्गठन आयोग में। तो इसका आंसर है होगा ए, नए राज्य के गठन की शक्ति संसद में निहित होती है। नेक्स्ट, शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी के मार्ग में पाया जाता है? कृष्णा, गोदावरी, कावेरी, महानदी। तो आंसर होगा सी, कावेरी। और कहाँ पे? कर्नाटक। शिव समुद्र जलप्रपात कर्नाटक में है। नेक्स्ट, अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह निम्नलिखित में से किसके द्वारा एक दूसरे से अलग होते हैं? Ten degree channel, great channel, Bengal की खाड़ी, अंडमान सागर। तो इसका आंसर होगा A, ten degree, ten degree channel. Andaman द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह जो है दस डिग्री चैनल से अलग होते हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा, कौन से देश पाक स्ट्रेट से जुड़े हुए हैं? भारत एवं श्रीलंका, उत्तरी कोरिया, दक्षिणी कोरिया, ब्रिटेन एवं फ्रांस, भारत एवं पाकिस्तान। इसका आंसर होगा ए, भारत और श्रीलंका पाक स्ट्रेट से जुड़े हुए हैं। पाक स्ट्रेट और मन्नार की खाड़ी दोनों भारत और श्रीलंका के बीच में हैं। नेक्स्ट, कलकत्ता, मद्रास था बम्बई में उच्च न्यायालय निम्नलिखित में से किस वायसराय के कार्यकाल में अस्तित्व में आए थे? Hastings, Canning, John Lawrence, Lord Dalhousie. तो इसका आंसर होगा Lord Canning, B, B option सही है। जो उच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी उच्च न्यायालय अधिनियम 1861। प्रश्न पूछ लेता है कि उच्च की किस अधिनियम के द्वारा की गई थी, तो उच्च न्यायालय अधिनियम जो है, उच्च न्यायालय अधिनियम 1861।
अठारह सौ इकसठ के तहत इनका किया गया था। कलकत्ता मद्रास था बम्बई में, क्रम भी पूछ सकता है। तो तीनों का तो अठारह सौ बासठ में ही हुआ था कलकत्ता का, लेकिन जुलाई, एक जुलाई को अठारह सौ बासठ में जो है कलकत्ता का उच्च न्यायालय का स्थापना हुआ था। चौदह अगस्त जो है, चौदह अगस्त को बम्बई उच्च न्यायालय अठारह सौ बासठ में और मद्रास का पंद्रह अगस्त अठारह सौ बासठ में मद्रास उच्च न्यायालय का स्थापना हुआ था। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा अन्य कितने राज्यों और केंद्र शासित राज्यों दोनों को मिला के पूछा कोई स्पर्श करती है तो आठ राज्यों को स्पर्श करती है और एक केंद्र शासित प्रदेश, यानी कुल मिला के नौ। तो आंसर आपका हो जाएगा डी, आठ राज्यों में हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड, ये आठ राज्य हैं केंद्र शासित प्रदेश में नई दिल्ली। नेक्स्ट, किस अधिनियम द्वारा द्वैत शासन राज्यों में लागू किया गया? राज्यों में पूछा हुआ है तो अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के द्वारा जो है राज्यों में द्वैध शासन लागू किया गया। तो भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस को मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार भी बोलते हैं, मांटेग्यू चेम्सफोर्ड। भारत शासन पूछ सकता है मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार किस अधिनियम को बोलते हैं? भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस को। तो और जो ये उन्नीस सौ इसमें राज्यों में जो है द्वैध शासन लागू किया गया था। और ये जो भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस है, इसमें केंद्र में द्वैध शासन लागू किया गया था। तो दोनों में अंतर याद रखिए, केंद्र में जो द्वैध शासन है उन्नीस सौ पैंतीस और राज्यों में जो द्वैध शासन है उन्नीस सौ उन्नीस। नेक्स्ट, भारत में सिविल सर्विस का सूत्रपात निम्नलिखित में किसने किया? इसका आंसर होगा बी, कार्नवालिस। कार्नवालिस को सिविल, भारत में सिविल सर्विस का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट, सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? Mahatma Gandhi, Jyotiba Phule, B R Ambedkar, Swami Vivekananda. तो इसका आंसर होगा बी, ज्योतिबा फूल, फूले ने सत्यशोधक समाज की स्थापना मानव अधिकारों एवं जाति प्रथा के उन्मूलन पर बल देने के लिए की थी। नेक्स्ट, अंग्रेजों में, अंग्रेजों ने निम्नलिखित स्थानों पर जिस क्रम में अपने व्यापार केंद्र स्थापित किए उनका सही कालानुक्रम है। इसमें चार नाम दिए गए हैं, कलकत्ता, बंबई, मद्रास, सूरत, अलग अलग क्रम में। इसका आंसर जो होगा सी, सूरत, मद्रास, बंबई, कलकत्ता, क्योंकि सूरत में जो है वो इस यहाँ पे स्थापित सोलह सौ तेरह में, मद्रास में सोलह सौ उनतालीस में, बंबई में सोलह सौ सत्तासी में और कलकत्ता में सोलह सौ अट्ठानवे में। तो यही सही हो गया, सूरत, मद्रास, बंबई, कलकत्ता। नेक्स्ट, वह प्रसिद्ध जैन विद्वान कौन था जिसका अकबर बहुत सम्मान करता था? हेमचंद्र, हरिविजय, वस्तुपाल, भद्रबाहु। तो इसका आंसर होगा बी, हरिविजय सूरी जो थे वे अकबर के समकालीन थे। इनका जो है अकबर बहुत सम्मान करता था और इनको अकबर ने जगत गुरु जगत गुरु की उपाधि भी दिया था। एक और मुगल दरबार में एक अन्य विद्वान थे, उनका नाम था जिन जिन चंद सूरी, उनको युग प्रधान की उपाधि दी गई थी। नेक्स्ट, किस कारण से मोहम्मद बिन तुगलक असफल व्यक्ति था? वह विक्षिप्त था, उसने राजधानी दूसरे शहर में बनाया, वह व्यवहारिक राजनेता नहीं था, उसने चीन के साथ ही युद्ध की किया। इसका आंसर होगा सी, वह व्यवहारिक राजनेता नहीं था। उसके जो सोच थी, जो बनाता था कि जैसे राजधानी चेंज करना या जो किसानों को है सहायता में पैसा बांटना, उसका सोच सही था, लेकिन समय से पहले का था। रीजन यह था कि जैसे उसने किसानों में बांटा पैसा, तो जो अधिकारी थे बीच में अधिकारी ही उसमें घपला कर गए, तो यानी कुल मिला के व्यवहारिक राजनेता नहीं था। व्यवहार में कैसे करना है सोच सोचता था, लेकिन उसको व्यवहारिक व्यवहार में नहीं ला पाता था। आंसर इसका हो जाएगा वह व्यवहारिक राजनेता नहीं था। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा शिलालेख चालुक्य सम्राट पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है? मास्की, हाथी गुम्फा, ऐहोल, नासिक। तो इसका आंसर होगा ऐहोल। ऐहोल शिलालेख जो है वो पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है। इसी ऐहोल शिलालेख में हर्षवर्धन के साथ जो पुलकेशिन द्वितीय का युद्ध हुआ है उस उस पर प्रकाश पड़ता है। प्रश्न पूछ सकता है कि किस शिलालेख में हर्षवर्धन और पुलकेशिन द्वितीय के युद्ध पर जो है प्रकाश पड़ता है किस शिला से, तो ऐहोल शिलालेख। ऐहोल शिलालेख की जो रचना की थी रविकीर्ति ने की थी, रविकीर्ति ने इसकी रचना की थी और इसको संस्कृत संस्कृत भाषा में लिखा गया है और लिपि जो है इसकी दक्षिणी ब्राह्मी है। इसके अलावा जो मास्की है, मास्की किससे संबंधित है? मास्की अशोक से संबंधित है, ये भी कर्नाटक में है। ऐहोल, ऐहोल भी कर्नाटक में है, ऐहोल कर्नाटक में है और ये जो मास्की है वो भी कर्नाटक में है। हाथी गुम्फा जो है वो खारवेल से संबंधित है, खारवेल का हाथी गुम्फा अभिलेख। खारवेल जो है ये हाथी गुम्फा उड़ीसा है, उड़ीसा में खंडगिरी पहाड़ी है, वहीं पे हाथी गुम्फा अभिलेख है। खंडगिरी खंडगिरी पहाड़ी से एक और प्रश्न आता है, खंडगिरी की गुफाएं, वहाँ जो खंडगिरी की गुफाएं पूछता है वो किससे संबंधित है? जैन धर्म, जैन संप्रदाय से, बौद्ध संप्रदाय से, हिंदू संप्रदाय से। तो जो खंडगिरी की गुफाएं हैं वो जैन संप्रदाय से संबंधित है। इसके अलावा जो नासिक शिलालेख है, नासिक अभिलेख जो है वो गौतमी पुत्र सातकर्णी से, सातवाहन शासक था गौतमी पुत्र सातकर्णी, उससे संबंधित नासिक अभिलेख है। नेक्स्ट, निम्नलिखित साहित्यिक कृतियों का उनके लेखकों के साथ मिलान कीजिए। तो कविराज मार्ग, कविराज मार्ग है अमोघ वर्ष, आदि पुराण, आदि पुराण का जिनसेन, गणित सार संग्रह महावीराचार्य, और अमोघ वृत्ति शकटायन, अमोघ वृत्ति शकटायन। कवि राजमार्ग अमोघ वर्ष, आदि पुराण जिनसेन, गणित सार संग्रह महावीराचार्य, अमोघ वृत्ति शकटायन। नेक्स्ट, किसकी सेना ने ग्रीक शासक सिकंदर के साथ झेलम नदी के तट पर मुकाबला किया? अम्बी, चंद्रगुप्त, पोरस, घनानंद। तो इसका आंसर होगा सी, पोरस। नेक्स्ट, बुद्ध का अर्थ क्या है? ज्ञान प्राप्ति, धर्म प्रचारक, प्रतिभाशाली, शक्तिशाली। तो इसका आंसर होगा ए, ज्ञान प्राप्ति। नेक्स्ट, 15 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री ने किन स्टेशनों के बीच वंदे भारत एक्सप्रेस का शुभारंभ किया? तो इसका आंसर हो जाएगा नई दिल्ली से वाराणसी। नई दिल्ली से वाराणसी के मध्य वंदे भारत, जो इसका नाम पहले ट्रेन एटीन था वंदे भारत, तो इसको चलाया गया। नेक्स्ट, जुलाई 2019 में किस देश ने वर्ष 2020 से प्रस्थान उड़ानों पर ग्रीन टैक्स, इको टैक्स लगाने का निर्णय लिया है? Germany, France, Sweden, Denmark. France, जो फ्रांस ने है, जो उनके डिपार्चर फ्लाइट है उस पर इको टैक्स या ग्रीन टैक्स लगाने का जो है घोषणा की है, 2020 से लगाएगा। इसमें क्या है कि जो उड़ान भरने वाले जो जितने भी हैं, जितने भी हवाई यात्रा हैं, उनके टिकटों पर लगभग 18 यूरो तक, जरूरी नहीं 18 यूरो तक की बात की है कि उतना का ग्रीन टैक्स जो है उस पर लगेगा, और इससे होने वाली जो आय होगी उसको एनवायरमेंटल फ्रेंडली जो और अवसंरचना होगी या परियोजना होगी उस, उसको विकसित करने में उसका प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट, जुलाई 2019 में प्रसिद्ध अमेरिकी पत्रिका फॉर्च्यून ने विश्व की 500 सबसे बड़ी कंपनियों की सूची फॉर्च्यून ग्लोबल 500 जारी की। इस सूची में शीर्ष स्थान पर कौन सा है? तो ये है वालमार्ट। वालमार्ट है, वालमार्ट जो है अमेरिकी कंपनी है, जो ये अमेजन है वालमार्ट से ही संबंधित है। और रिलायंस इंडस्ट्रीज जो है भारत की सबसे जो है भारत में नंबर एक स्थान इसको मिला है, और विश्व में इसका जो रैंकिंग है 106, एक सौ छठवीं रैंकिंग है। नेक्स्ट, 23 जून 2019 को संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन एफएओ के नौवें महानिदेशक के रूप में किसे चुना गया है? Qu Dongyu, David R Malpass, Ramesh Chand, Boris Johnson. तो इसका आंसर होगा क्यू डांगयू। क्यू डांगयू जो है चीन के हैं, चीन, चीन, चीन से सम, देश के हैं। 23 जून 2019 को इनको नौवें महानिदेशक के रूप में चुना गया है। एफएओ यानी खाद्य एवं कृषि संगठन, इसका जो हेडक्वार्टर है वो है रोम यानी इटली। आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आप लोग को वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे हमारे अन्य वीडियो की सूचना आप तक मिलती रहे। धन्यवाद।